गुरुदेव और मागायत्री के चर्णों में कोटिकोडिनमन आप सभी को रणाम गायत्री महामंत्र की महत्ता इस प्रवचन में पिछली बार गुरुदेव ने बताया था कि मानों का शरीर यंत्र की तरह काम करता है चारों वेद गायत्री के पुत्र हैं ऐसा शास्त्रों में कहा गया है गायत्री बंद की उपासना सर्विस रेष्ट है इसमें बुद्धी को सनमार्ग में प्रेड़ित करने की प्रात्ना की गई है उपासना हम सभी के लिए आवशक क्यों है आईए अब हम जानते हैं इससे आगे परमात्मा की नस्दीक जब साधक पहुँच जाता है तो वो अपनी वेदनाओं को भक्ति भाव से उनकी सामने रखता है उस समय भगवान भक्ति की जो आवशक मनुकामना हैं उसे पूरा कर देते हैं उसकी त्रशना वासना अंता को समाप्त कर देते हैं साधक को भौतिक लाभों के अंतरगत चिरिस्थाई संतोष, मनुविकारों का शमन, संकटों का निवारन, सुखी ग्रहस्त जीवन, हस्ता हसाता जीवन, लोग सम्मान जैसे लाप्राप्त होते हैं इसके साथ ही उनका परिश्कृत सभाव, दैवी अनुग्र, सेवा की भावना जैसे आध्यात्मी ग्लाप, साधक को मिलने लगते हैं, जिससे वो नर से नारायन बन जाता है आगे गुर्देव कहते हैं, हमारे पास तप्व भूमी में नित्ते एक नएक व्यक्ति आते रहते हैं, जिनकी समस्याएं होती हैं हमने गायत्य उपास्ता की माध्यम से उन्हें राहत पहुँचाने का काम किया है एक मध्य प्रदेश की प्रधान अध्यापिका आती थी, उसे नीन नहीं आती थी, तथा हमेशा रोती रहती थी हमने उसे ठीक कर दिया, अब उसको नीद आ जाती है एक बार हमारे पास एक सेट जी आये, उनका इंकम टेक्स का घोटाला था, वे परिशान थे उनके पास कुल पूजी 32 लाक रोपे थी, इंकम टेक्स का 10 लाक रोपे देना था, वे परिशान थे हमारे कहने पर उन्हें शान्ती मिली, हमने कहा कि आपके दस चली जाएंगे तो भी आपके पास 22 लाक तो बचेंगे आप परिशान क्यों है, फिलहाल तो जाएगा नहीं, अगर चला भी जाएगा, तो भी तेरी कमी पूरी हो जाएगी हमने उसे गाइतरी मंत के जब के लिए कहा और उनकी बुद्धी में बदलावा गया बेटे इस मंत की महान शक्ती है, पहले जमानी में संत महात्माओं की पास गाइतरी मंत का बल होता था, इसकी कारण वे हर जगह विजय होती थे एक बार सिकंदर हिमालाई की ओर गया और एक महात्मा से कुछ मांगने को कहा, उसने कहा आप शक्ती शाली हो तो धूप निकाल दो, सिकंदर चुप खड़ा हो गया अच्छा तो तेरे पास में इतनी शक्ती नहीं, तो हट पूरब दिशा से हमें धूप लेने दे बेटे, ये साहस एवं आत्मबल गायत्री मंत्र का था, जिसके बल पर उस महात्मा ने विश्वे विजई सिकंदर को परास्त कर दिया था गायत्री महामंत्र एक महान एवं मत्वपून मंत्र है, जब किसी के हृदय में प्रवेश कर जाता है, तो अंत्ह का पाट को खोल देता है, और उसका कायकल्प हो जाता है आमरपाली के अंदर प्रवेश किया, तो वो बुद्ध की महान शिश्या बन गई, उससे अपना तन, मन, धन, सब कुछ उनके चर्णों में समर्पित कर दिया एक बार वो बुद्ध के चर्णों में गई, उनसे कहा कि प्रवु हम अशुद्ध है, आपकी शरण में आये हैं, क्या आप हमारा उधार कर सकेंगे भगवान बुद्ध ने उसे कुछ मंत्र बतलाया और कहा कि आप इसका जब करें, एवं अपने जीवन में उसे धारन करें वो बहिला जो अपने शरीर का व्यापार करती थी, उस दिन से अपने जीवन को बदलने का संकल्प लिया वो महान बन गई, बुद्ध की महान शिश्या बन गई, और बुद्धम शर्णम गच्छामी, संगम शर्णम गच्छामी, धंमम शर्णम गच्छामी का नारा लगाते हुए, करोड़ों लोगों तक बुद्ध का संदेश पहुँचा दिया बेटे ये है गायत्रिमंत्र की शक्ती जिसके द्वारा विचारों में बदलावाता है और उसे संतोश मिलता है वास्तों में गायत्रिमंत्र भगवान की एक श्रेष्ट प्रात्ना है जिसके अंतरगत हम प्रात्ना करते हैं हे तेजस्वी पर्मात्मा, हम आपके श्रेष्ट प्रकाश को अपने में धारन करते हैं, आप हमारी बुध्धी को सनमार्ग पर प्रेशित करें। ब्रह्मा जी द्वारा दिये गए इस गायत्री महामंत्र को, जिस दिन से इस धर्दी पर विद्धिमान लोगों ने अपने जीवन में अपनाया, उसे चैन, संतोश, प्रेम, नैतिक तैवं, सहयोग मिलने लगा। आज भी इस मंत्र को ग्रहन करके कमजोर वर्ग के लोग भी महानता क्योर बढ़ रहे हैं। ये ठीक है किसके लाब मिलने में कुछ समय लगता है। इस मंत्र के द्वारा हतेली पर पौधे नहीं उगाय जा सकते। मनश्य के कशाय कलमश जब धुल जाते हैं, तब उसकी पा आधवाचारे नमक संत थे। उन्होंने 24 साल तक गायत्री उपासना की। परंतु जब कुछ लाप नहीं मिला तो वे बहुत दुखी हो गए। और एक तांत्र के कहने पर गायत्री मंत की साथना छोड़कर भहरव की साथना करनी लगे। थोड़ी दिन में उनके पास जी हैं तो आगे आएं। भहरव जी ने कहा कि हम आगे नहीं आ सकते। आगे आने पर हम जल जाएंगे क्योंकि आपने गायत्री उपासना की है। माधवाचारे ने पूछा तो हमें लाप क्यों नहीं मिला। उन्होंने कहा कि आपके कशाय कलमश्ट थे। वे अब धुल ग इस प्रकार 24 साल की बाद गायत्री साधना का लाप मिला। गायत्री की साधना का चमतकार आवर्णिये है। एक समय अकबर के महमंत्री मानसे को अकबर ने बुलाया और कहा कि हमारा प्रयाक का किला 18 बार धगया। उसका कोई उपाय करो ताकि वो सुरक्षित रह सके। तट पर ब्रमण करने लगे। उन्होंने देखा कि इस वीरान इस्थान पर एक महात्मा तप कर रहे हैं। वे उनके पास महँचे, उस समय वे ध्यान अवस्था मे थे। उन्होंने देखा कि एक अजगर उधर से आया और उन्हें निगलने का प्रयास करने लगा। वो तपस्वी को निगल न सका थोड़ी देर में उस तपस्वी का ध्यान तूटा और उन्होंने अपने तप बल से उस अजगर से अपने आपको मुक्त कर लिया ये सब तमाशा देखने के बाद मान से वहां पहुँचे थोड़ी देर बैटने के बाद महात्मा जी जिनका नाम देव मुरारी बावा था ने उनका कुशल समाचार पूछा उन्होंने कहा कि मैं अकबर का महामंत्री मान से हूँ और एक विकट समस्या के हल हे तू आपके पास आया हूँ उस महात्मा ने पूछा कि आप ने संकोच अपनी समस्या को बतलाएं हम उसके समाधान ही तू प्रयास करेंगे मान से ने बताया कि महात्मा प्रयाक के किले का निर्मान महाराज ने 18 बार कराया परन्तू पता नहीं किस कारण से या कोई देवी के अभिशाप के कारण वो बन नहीं पा रहा तथा बार बार धह जाता है महात्मा जी थोड़ी देर मौन रहे और अपनी ध्यान अवस्ता में चले गए उसके बाद मान से के हाथ पर कुछ रख दिया उन्होंने कहा कि आप इसे नीव में डाल देंगे और उसके बाद निर्मार करेंगे तो किले का कुछ नहीं होगा उन्होंने वैसे ही किया और किला तैयार हो गया वो वस्तू जो मान से के हतेली पर महात्मा जी ने रखी थी वो उन्होंने तुलसी की मंजडी दी थी देव मुरारी बावा गायत्री के बहुत बड़े उपासक उस जमानी में रहे हैं तथा उनका चमतकार सर्व विदित था सभी लोग उनके पास आते थे और वे सिद्ध की हुई मंजडी सब को देते थे मंत्रों का सुक्ष्म प्रभाव बहुत ही मत्वपून है उसमें भी गायत्री महामंत्र की महत्ता तो विलक्षड है इसके जब सिद्पन होने वाली शक्ति सारे वातावरण को कपादेनी में समर्थ है इस महाशक्ति का लाब जिनों ने प्राप्त किया वे धन्य हो गए इस महान मंत्र में सदबुधी ही प्रधान तत्व है जिसके आधार पर मनुष्य का व्यक्तित्व निखरता है तथा उभरता है आज के लिए इतना है